हेलो फ्रेंड्स, मैं मंजू एक बार फिर से वेलकम है आपका अपने यूट्यूब चैनल Manju ki Bagiya में। फ्रेंड्स, मैंने नर्सरी विजिट किया है और कुछ प्लांट मैंने लिए हुए हैं। आज मैं वही आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ और मैं बताऊँगी कि मैं नर्सरी से क्या-क्या लाई हूँ और कितने का है। कुछ ख़ास तो नहीं है, पर मैंने कुछ प्लांट लिए हैं और अभी मैं उनको लगाने वाली हूँ। मैं जब लगाऊँगी तो वीडियो के थ्रू आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी और आप बताइएगा कि कैसे हैं हमारे प्लांट। तो आप हमारी वीडियो पे बने रहिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा। पसंद आने पे लाइक शेयर एंड कमेंट्स करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि हमारी आने वाली नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। तो चलिए जानते हैं वो कौन से प्लांट हैं और कितने के हैं। ये सभी प्लांट मैंने लिए हैं और सभी की अच्छी ग्रोथ चल रही है। विद नेम विद प्राइस मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ और आप बताइएगा कि प्लांट अच्छे हैं या नहीं हैं। जब मैं इनको लगाऊंगी तो वीडियो के थ्रू आप लोगों से ज़रूर शेयर करूंगी किस प्लांट को कैसे लगाना है और किस पॉट में लगाना है, ये सभी कुछ मैं शेयर करूंगी। तो चलिए जानते हैं कौन से प्लांट मैंने लिए हैं और वो कितने के हैं। ये है पान का प्लांट और अभी इसकी ग्रोथ बहुत अच्छी चल रही है। नर्सरी पे ये आए हुए थे और अभी मैंने इनको लगाया नहीं है, इसलिए से मैंने इनको लिया है और मैं इसको लगाऊंगी तो आप लोगों को ज़रूर वीडियो के थ्रू शेयर करूंगी। पान के प्लांट को किस तरह मैंने लगाया है ये मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। और अभी ये बहुत ही स्वस्थ है। भैया ने मुझे पचास रुपये में दिए हैं और बताइएगा कि प्लांट महंगे हैं या सस्ते हैं। काफ़ी अच्छी ग्रोथ चल रही है और इसीलिए मैंने इसको लिया हुआ है। मैंने एक इक्सोरा लिया हुआ है जो येलो कलर का है। बहुत ही खूबसूरत फूल दिख रहे हैं और इसमें दो गुच्छे आए हुए थे। अभी एक गुच्छा इसमें डेड हो गया है और एक है। तो नर्सरी वाले भैया ने मुझे ये साठ रुपये का दिया है। आप बताइएगा कि ये महंगे हैं या सस्ते हैं। इक्सोरा मैंने लगाए हुए हैं और हमारे गार्डन में वो खिल भी रहे हैं। कई कलर के हैं और डॉर्फ और टॉल दोनों ही हैं हमारे पास। दोनों वैरायटी के इक्सोरा मैंने लगाए हुए हैं और कलर भी काफ़ी हैं और येलो नहीं था इसलिए से मैंने येलो लिया है। तो आप बताइएगा कि ये इक्सोरा कैसा है। इसी के साथ मैंने कनेर लिया हुआ है और एक प्लांट ये कनेर का मुझे वहाँ दिखा तो मैंने पूछा कि किस कलर का है, तो भैया बोले कि रेड कलर का है। और कनेर तो मेरे गार्डन में काफ़ी लगे हुए हैं, फिर भी पता नहीं क्यों प्लांट से मन नहीं भरता है, इसलिए से मैंने एक कनेर भी ले लिया है। और रेड का नाम सुनकर ही मैंने लिया है। देखते हैं इसमें किस कलर के फूल आते हैं और मैं इनको जब लगाऊंगी तो फिर आपको ज़रूर वीडियो के थ्रू दिखाऊंगी और इसके फूल आएंगे तो भी मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करूंगी। ये मुझे पच्चीस रुपये में मिले हैं और छोटा प्लांट है और छोटे से पॉली बैग में लगा हुआ है, इसीलिए से मैंने इसको ले लिया है।
यहाँ पर एक प्लांट अपराजिता का है और ये डबल पेटल है, पर्पल कलर का। मेरे पास अपराजिता कई लगे हुए हैं, पर वो डबल पेटल नहीं है, क्योंकि पिछले साल मैंने लगाए थे तो डबल पेटल मैंने लगाए थे और काफ़ी फ्लावरिंग हुई थी, पर अब वो पता नहीं क्यों उसका प्लांट सक्सेस नहीं हुआ और वो सूख गया। इसलिए इससे मैंने देखा कि ये डबल पेटल है तो मैंने इसको लिया है और नर्सरी वाले भैया ने मुझे पच्चीस रुपये में दिए हैं। तो ये अपराजिता है। यहाँ पर लेडी पाम है जो सत्तर रुपये में भैया ने हमें दिए हैं और लेडी पाम मैंने लगाया हुआ है, पर वो मेरे इंडोर में रखे हुए हैं। एक प्लांट मैंने लिया है अपने टेरेस पे रखने के लिए और बहुत ही अच्छी ग्रोथ होती है, देखने में काफ़ी घना व बुशी होता है। तो लेडी पाम आप लोग ज़रूर लगाइएगा। और मैंने इसका प्लांट एक लिया हुआ है जो मिट्टी के पॉट में है और काफ़ी अच्छी ग्रोथ चल रही है। इसमें नए नए देखिए शूट्स आ रहे हैं, बेबी नए नए आ रहे हैं। अब मैं इसको पॉट में लगाऊंगी तो आप लोगों से ज़रूर शेयर करूंगी। इसी के साथ मैंने येलो कनेर लिया हुआ है और इसकी भी बहुत अच्छी ग्रोथ चल रही है। प्लांट अभी छोटा सा ही है और इसमें दो ब्रांचेज़ हैं और भैया ने पच्चीस रुपये में दिया है। येलो कनेर मैंने लगाए हुए हैं पर बहुत ही छोटा प्लांट था और मैंने सोचा कि ले लेते हैं, कहीं ना कहीं इसको लगा देंगे, क्योंकि प्लांट्स तो सभी हैं पर नर्सरी जाने पर दिल नहीं मानता है तो कुछ ना कुछ लेना ही पड़ता है। तो ये है येलो कनेर जो पच्चीस रुपये में भैया ने दिए हैं। तो यही है सारे प्लांट हमारे। और आप बताइएगा कि प्लांट हमारे कैसे हैं और सस्ते हैं या महंगे हैं, प्यारे प्यारे कमेंट करिएगा। तो इसी के साथ मैं अपनी वीडियो एंड करती हूँ। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।